आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बावू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टैली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं, तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक-एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोज को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टेली की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे टेली सॉफ्टवेर डाउनलूट करना और इंस्टॉल करना इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको मैन्यूल अकाउंटिंग की प्रोसेस के अंतरकत बैलेंशीट क्या है और उसे कैसे बनाया जाता है ये बताया था साथ ये भी बताया था कि इसी के साथ हमारी अकाउंटिंग से संबंधित बेसिक जानकारी पूरी हो गई आप टेली सीखना चाहते हैं लेकिन आपके लैपटॉप या कम्पिटर में टेली सॉफ्टवेर नहीं है तो उसका एक बहुत ही सरल तरीका है आप टेली का एडुकेशनल वर्जन डाउन्लोट करके उसे इंस्टॉल कर लें और फिर उस पर आसानी से टेली सीखें भविश्य में जब आपको लैसेंस्ट टेली सॉफ्टवेर की जरूरत लगे तो आप उसे खरीद लें या किराय पर ले लें टेली के एडुकेशनल वर्जन में टेली के अधिकांश फीचर्स मिल जाते हैं इसे आप काम करना तो आसानी से सीखी सकते हैं इसमें सिर्फ एक ये दिक्कत होती है कि आप वाउचर्स बनाते समय यानि ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करते समय कुछ ही तारिखों जैसे कि 1, 2 और 31 में ही काम कर सकते हैं सभी तारिखों में वाउचर बनाना संभब नहीं होता कारण भी इस पश्ट है यदि पूरा ही काम एजुकेशनल वर्जन पर हो जाएगा तो टेली खरीवेगा कौन तो आएए देखते हैं टेली सॉप्ट्वेर डाउनलोड करना और इंस्टॉल करना किसे भी ब्राउजर में टाइप करें डाउनलोड टेली एर्पी 9 और एंटर प्रेस करें देखें नीचे टेली की ओफिशल वेबसाइट टेलीसॉलुशन्स डॉट कॉम दिखाई पड़ रही है हम आपके सुविधा के लिए इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रहे हैं इसे सिलेक कर लें ऐसा करते ही टेली की वेबसाइट ओपन होगी जिसमें डाउनलोड ओप्शन दिखाई पड़ेगा डाउनलोड पर क्लिक करें टेली का सेटप डाउनलोड हो रहा है और देखे कुछी सेकेंट में सेटप डाउनलोड हो गया है अब इसे ओपन कर लेते हैं Setup पर Double Click करें, यहां Yes पर क्लिक करें, Yes पर क्लिक करते ही कुछ seconds में Tally.erp9 installer window open हो जाएगी, इसमें Install पर क्लिक करें, यहां आपको कुछ इंतजार करना होगा, अब Done पर क्लिक करें, Done पर क्लिक करते ही देखें Tally की Startup window आ गई है, यहां Startup के अंदर गरत कुछ options दिखाई पर रहे हैं, यडि आपने Tally का license लिया है, तो उसे यहां से activate कर सकते हैं. यदि आपके पास license पहले से है, और आप उसे re-activate करना चाहते हैं, तो उसे यहां से कर सकते हैं। और यदि आप Tally की राय से लेना चाहते हैं, लिए या तो इस पर जाकर के एंटर प्रेस करें या कीबोर्ड पर और डब्ल्यू कीज को एक साथ प्रेस करें ऐसा करते ही टैली सौफ्ट वेयर एडुकेशनल मोड में ओपन हो जाएगा और आप अपना काम कर सकेंगे अभी हम इसे बंद कर देते हैं उसके लिए एक बार इसकेब की प्रेस करें और फिल एंटर प्रेस करें देखिए टैली इंस्टॉल करते ही हमारे डेस्टॉप पर टैली का शौटकट बन गया है जब भी आप इसे उपन करना चाहें इस पर पॉइंटर ले जाकर माउस के लेब बटन से डबल क्लिक करें यदे डेस्टॉप पर शौटकट नहीं दिखाई पड़ रहा है तो टैली ओपन करने के लिए स्टार्ट बटन पर जाकर क्लिक करें सर्च बाज में टाइप करें टैली ऐसा करते ही उपर टैली दिखाई पड़ेगा उस पर माउस के लेप बटन से क्लिक करें टैली उपन हो जाएगा इस वीडियो में आपने जाना कि टैली सौट्वेर कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं अगली वीडियो में हम बताएंगे कि टैली में हिसाब किताब मैंटन करने के लिए नई कंपनी कैसे बनाते हैं साथ ही कुछ अन्यमत उन जानकरियां भी देंगे